सुधांशु जी, प्रधानमंत्री ने कल जो पार्टी के दफ्तर में अपने एक बात कही कार्यकर्ताओं के सामने, उसमें ये दो शब्द जो थे उनका आशय आपसे समझना चाहते हैं। उन्होंने कहा लोग अपने आप को न्यूट्रल कहते हैं, न्यूट्रल कोई नहीं होता, और ये लोग जो हैं ठेकेदार हैं, और अब ये मेरे और आपके पीछे और ज्यादा तीव्रता के साथ और आक्रामक, आक्रामकता के साथ पड़ेंगे। किन की बात कर रहे थे आखिर प्रधानमंत्री?
देखिए, जो बातें हैं वो बहुत स्पष्ट है। पहली बात, यदि कोई विचारवान व्यक्ति है जो अपने को इंटेलेक्चुअल या बौद्धिक विचार किसी न किसी तरफ तो प्रेरित होगा ही होगा, ऐसा तो एकदम न्यूट्रल विचार तो हो ही नहीं सकता। अब जिन लोगों की बात कर रहे थे वो लोग जानते हैं कौन है? सौरभ जी, आपने बहुत सुना होगा पिछले कई चुनावों में कि एमआईएम ने लड़कर congress का वोट काट दिया, वो तो वोट कटवा पार्टी हो गई, जबकि तेरह सीटों पर लड़ी Gujarat में, और विगत आठ वर्षों में जितने भी चुनाव हुए हैं राज्य विधानसभाओं के, 1.3 परसेंट सीटों पर चुनाव लड़े, 1.3 परसेंट पर, और तेरह सीटों पर लड़कर जिसने एक प्रकार से Gujarat में congress की राजनीतिक तेरहवीं हो गई, उसका दोष तेरह सीटों पे। कोई नहीं कह रहा कि आम आदमी पार्टी वोट कटवा पार्टी है,
क्या आप सिलाई सीखने के लिए हजारों रुपए खर्च करने के लिए चिंतित हैं? फ्रीडम ऐप को डाउनलोड करें, 40 घंटों का टेलरिंग कोर्स देखिए और खुद का टेलरिंग बिजनेस शुरू करें।
कोई नहीं कह रहा कि आम आदमी पार्टी ने congress को नुकसान कर दिया Gujarat में। क्यों? क्योंकि इन लोगों का नैरेटिव एक अलग है। वही जो मोदी जी ने कहा, उन्होंने कहा ये न्यूट्रल होने का आवरण ओढ़ते हैं, पर हकीकत में इनका एक एजेंडा होता है, और वो एजेंडा इतनी सेलेक्टिवली प्रेरित होता है। मैं एक और उदाहरण देना चाहता हूं। जब भी किसी भी प्रकार का कोई विवाद आता है, अब ये बताइए, ये वही लोग हैं जो कि महिला हकों की बात करते हैं, पर ट्रिपल तलाक हलाला पर ही नहीं। ये वो मैं महिला एक्टिविस्टों की बात कर रहा हूं जो कि अगर किसी बच्ची की कोई ये बात हो जाए कि साहब स्कर्ट और मिनी स्कर्ट पे बात हो जाए, तो जितनी आक्रामकता और उग्रता के साथ वो पहनावे के ऊपर खड़ी होती, वो लोग हिजाब के समर्थन में या हिजाब पे चुप्पी। अब इससे समझ में आ जाता है कि ये न्यूट्रल हैं या टारगेटेड हैं। मोदी जी को लेकर यदि हम ये बात कहें तो विगत 21 वर्षों से, जब से मोदी जी मुख्यमंत्री बने थे, जितना सेलेक्टिव टारगेटिंग मोदी जी की हुई है, मेरे विचार से भारत की राजनीतिक इतिहास में इसका कोई उदाहरण नहीं होगा।
जी,
जो राजनीतिक लोग उनके लिए घृणा, वैमनस्य और क्या-क्या शब्दों का प्रयोग करते रहे, जिसका हाल ही का उदाहरण Gujarat के चुनाव में औकात, रावण और ये सारी शब्दों की बात आती रही, और वहां से लेके बोटी बोटी काट दूंगा, मृत्यु की कामना प्रकार, वो तो अलग है।
मगर इन इंटेलेक्चुअल्स ने एक ऐसा नैरेटिव ड्रॉ करने का प्रयास किया कि हर अच्छी चीज में बुराई कैसे ढूंढी जा सकती है, यह देखने का प्रयास किया है।
ठीक।
और मोदी जी के खिलाफ क्या-क्या नहीं किया है, राष्ट्रीय तो छोड़िए अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक इन्होंने लिख के भेजा है।
सुधांशु जी, मैं उस पर आता हूं।
और उसके बाद एक वाक्य और कह दूं, ये अपने कहते हैं,
कल कई बरसों के बाद प्रधानमंत्री के मुख से हमने 2002 की बात सुनी है, मैं उस पर आपसे अलग से डिटेल में बात करूंगा, लेकिन पहले ये जो न्यूट्रल और सो कॉल्ड न्यूट्रल और ठेकेदार वाली बात है, देखिए क्या कहा जा रहा है। बहुत सारे लोग कल से अलग अलग पार्टियों के या जो चुनाव विश्लेषक होते हैं, कई जिन जो शायद आपकी डेफिनेशन में वाकई न्यूट्रल नहीं है, उनका कहना यह है कि गुजरात जीते ठीक है, हिमाचल हारे क्यों नहीं बात करते, एमसीडी हाथ से निकल गया क्यों नहीं बात करते। फिर वो आगे कहते हैं कि लहर चली मोदी जी की गुजरात में चल गई, हिमाचल में क्या हो गया, एमसीडी में क्या हो गया। उनका कहना यह है कि गुजरात में गुजरात में आप जीते, हिमाचल में congress जीती, आम आदमी पार्टी एमसीडी में जीत गई।
हाँ देखिए, पहला तो मैं जो आपने बात कही बिल्कुल सही बात आपने कही, तीनों चुनावों के परिणाम बहुत स्पष्ट हैं। हम हिमाचल में हारे 0.9% वोटों से, अड़तीस हजार वोट ज्यादा मिले congress को, सैंतीस हजार नौ सौ कुछ, और वो जीत गए। हम मानते वो जीत गए,
क्या आप सिलाई सीखने के लिए हजारों रुपए खर्च करने के लिए चिंतित हैं? फ्रीडम ऐप को डाउनलोड करें। 40 घंटों का टेलरिंग कोर्स देखिए और खुद का टेलरिंग बिजनेस शुरू करें।
परंतु ये वो हार और जीत है जो होती रहती है राजनीति में। एमसीडी में हमारे 104 और उनके 134, ये हार जीत वो है, जबकि हमारा मत प्रतिशत एक प्रतिशत बढ़ा, आम आदमी पार्टी का 12% कम हुआ। मगर जो हालत congress की हुई गुजरात में, उसे हार कहते हैं, उसे तबाही कहते हैं, उसे बर्बादी कहते हैं। यह हार वो है जो पीढ़ियों में कभी एक आध बार होती है। जो आम आदमी पार्टी की गति हुई हिमाचल में, सारी की सारी सीटों पर जमानत जब्त हो जाए, इसे आप सिर्फ हार कहेंगे? एक परसेंट वोट मिले पार्टी को पूरे प्रदेश में, इसे हार नहीं तबाही कहते हैं। इसलिए दोनों में समान तुलना होनी चाहिए। जैसे मैं सौरभ जी ये बात कहूं, आजकल 2020 का मैच होता है ना, 2020 के मैच में एक कोई टीम आखिरी ओवर में जब एक आध गेंद रह गया हो और 2-3 रन से जीत गई, ठीक है वो भी जीत है। और एक जमाने में जब टेस्ट मैच होते थे ना, एक पारी और 300 रन से हार गए, डिफीटेड बाय इनिंग्स 300 रन, वो भी हार है।
जी ठीक।
तो साहब अगर कोई इन दोनों हारों को एक ही हार कहने का प्रयास करे तो मेरे विचार से अब जमाना ये कि देश की जनता बहुत प्रबुद्ध है और दोनों का अंतर भली भांति समझ।
ठीक है, ठीक है सुधांशु जी।
INDIATV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।